हेलो फ्रेंड्स आज हम आप लोगों को दिखाएंगे स्ट्रावेरी प्लांड रिपोर्टिंग करके आज हमें नार्षारी से स्ट्रावेरी प्लांड लाए और आभी नार्षारी में बहुत स्ट्रावेरी प्लांड मिल रहे और देखिए हम एही पर 8 इंची का एक गामला लिया और एही पर जो होल है हम जो कोकोनट सेल बंद कर रहें फिर उसके बाद हम यह जो मेरा गार्डेन सोयल और किजेन वेस्ट कॉम्पोस्ट मिक्स्ट करके यह प्लांट हम लागाएंगे ज्यादा कुछ फार्टिलाइजर हम नहीं डालेंगे तो 20-20 में हम लिकुड फार्टिलाइजर देंगे और प्लांट भी बहुत सुन्दर है देखिए और इसको जो प्लास्टिक है यह हम फेक देंगे काट दिया और यह लागा के धूप में राग दीजिएगा तो बहुत आच्छा से हम लागाएंगे देखिए पहले नीचे थुड़ा मेट्टिटी डाला फिर उसके बाद स्टॉबेड़ी को घाले देक लिया तो ज्यादा हम नीचे नहीं राखेंगे क्योंकि स्टॉभीवेश तो उपर में होता है उसका ज्यादा मेट्टी में लाग रहेगा तो उसका उश्र जाता है ज्यादा करके, तो और एक टो हम लागा दिया, और एक टो हम लागाएंगे, यह भी हम आतेंची का गंळा लिया, और इसमें भी हम जो को कोजनाट सेल देखे होल हम बंद किये, आप लोग भी कोई स्टोन चीब या कोई टुक्रा लक्री का टुक्रा देके होल बंद कर सकते हैं फिर उसके बाद थोड़ा बालू देके बंद कर जिएगा और इसका ड्रेनेश सिस्टेम आच्छा राखिएगा तो नहीं तो इसमें थोड़ा पानी जम जाएगा तो इस शर जाता है तो इसको भी हम लगा देंगे और पहली बार जब लगाएगा जो आप कावडंग कॉमपोस्ट यूज कर सकते हैं तो ज़्यादा पूराना कावडंग कॉमपोस्ट यूज कीजिएगा नहीं तो इस ब्लांट शर जाता है और कुछ नहीं है थोड़ा क्याल लीजिएगा पीजबीज में फांगी साइट यूज कीजिएगा तो आच्छा है तो चुलिए लागा लिया आभी हम पानी डालेंगे पानी डालके हम धूब में राग देंगे कुछ नहीं होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में हैपी गार्डेनिंग थैंक यू